आप लोग सबको जय मसीह। आ, मैंने इस मैसेज का टाइटल शीर्षक रखा है विश्वास संकट के समय। और आइए हम देखेंगे लूका का सुसमाचार जो है चौबीसवां अध्याय तेरह से पैंतीस तक। मैं ये पूरा पढ़ूँगा नहीं, बल्कि मैं आपको संदर्भ में इसका कहानी बताना चाहूँगा कि हम देखते हैं कि ये एक एमाउस की ओर चलने वाली यात्रा की कहानी है, जहाँ पर दो शिष्य जो है यीशु मसीह की का शिष्य जो है वो एमाउस की ओर चल रहे थे और वो दोनों जो है काफ़ी उलझन में थे, काफ़ी संकट में थे, काफ़ी परेशानी में थे, क्योंकि उनके सामने ही यीशु मसीह का मृत्यु हो गया था, जो वो राजा मानते थे वो राजा का मृत्यु हो गया था। फिर बाद में वो ये चाहते थे कि वो राजा कहलाया जाए और उनका राज्य आ जाए ताकि उनको खुशी और आनंद महसूस हो सके, पर ये सब उनको अभी महसूस नहीं हो रहा था, तो काफ़ी उलझन में थे। और फिर उसके बाद उनको मालूम पड़ा कि कुछ स्त्रियों के द्वारा कि यीशु मसीह का पुनरुत्थान हो गया है, तो वो भी वो विश्वास नहीं कर पा रहे थे। और इसके बीच में जो है जैसे वो बातचीत कर रहे हैं, ये जो दो शिष्य जो है बातचीत कर रहे हैं, उसके बीच में यीशु मसीह स्वयं उनके बीच में आते हैं और उनके साथ चलते हैं और उनके साथ बातचीत करते हैं। और आहिस्ते आहिस्ते जो है उनको पवित्र शास्त्र से उनको बताते हैं यीशु मसीह और उनको समझाते हैं ताकि वो समझ पाए कि यीशु मसीह को मरना था और जी उठना था। फिर भी वो पूरी तरह से समझ नहीं पा रहे थे। और जब वो एक गांव के पास आता आ, आते हैं तब वो दो शिष्य जो है यीशु मसीह से कहते हैं, तब तक उन्होंने उनको ये पता नहीं था कि वो स्वयं यीशु मसीह है करके। तो ये दो दो शिष्य जो है यीशु मसीह से कहते हैं कि क्यों ना आप हमारे साथ रुक जाए और भोजन कर करके यहाँ पर ही रुक जाए। और यीशु मसीह मान जाते हैं। और भोजन के समय जब यीशु मसीह वो रोटी को तोड़ता है, उनकी आंखें जो है खुल जाती है और वो उनको समझ में आता है कि ये यीशु मसीह स्वयं है। और वो और उसके बाद उनको यीशु मसीह दिखाई नहीं देता है और वो इतने खुश हो जाते हैं कि उन्होंने यीशु मसीह को स्वयं देख लिया और अब वो खुद विश्वास कर सकते हैं कि यीशु मसीह जिंदा है और जी उठा है, जी उठा है। और वो वापस जाते हैं जेरूसलेम और अपने शिष्यों से कहते हैं कि सचमुच यीशु मसीह जो है जिंदा है और ये जो शिष्य जो है, पूरे जो शिष्य जो है यीशु मसीह के लिए अपना जीवन जीते हैं। तो ये थी कहानी लूका का सुसमाचार से चौबीसवां अध्याय तेरह से पैंतीस तक। और इससे हम चार चीज सीखेंगे। पहला चीज ये जो है, आ, मैं इंग्लिश में कहूंगा, पहला पॉइंट जो है, जर्नी ऑफ कंफ्यूजन, यानी कि ये जो यात्रा जो शुरुआत हुआ है वो एक उलझन का यात्रा था या एक भ्रम की स्थिति से गुजरता हुआ एक यात्रा था, क्योंकि जो ये जो शिष्य जो थे सचमुच उलझन में थे, क्योंकि वो सोच रहे थे कि यीशु मसीह का एक शारीरिक जो है राज्य आएगा और यीशु मसीह अभी मर गया है और वो कहाँ है वो भी उनको पता नहीं था। तो ये जो यात्रा जो है उलझन से शुरुआत हुआ, कठिनाई से शुरुआत हुआ। तो मैं ये कहूँगा कि आज की हमारी परिस्थिति जो है, ये जो परिस्थिति जो है वो एक संकट की परिस्थिति है, एक उलझन की परिस्थिति है। आ, हम ये देखते हैं कि हमें पता नहीं हमारा काम कैसे चलेगा, हमें पता नहीं कि हमारा पगार आएगा या नहीं आएगा, हमें पता नहीं कि हमारी आ, बच्चों की शिक्षा हो पाएगी, स्कूल कब खुलेगा, तो हम उस परेशानी में भी है। हमें पर जो लोग दुकान में काम कर रहे हैं या ऑफिस में काम करते हैं, काम कर रहे हैं या बिजनेस में हैं, उन्हें भी आ, आ, कुछ समझ नहीं कि कैसे ये समय गुजरेगा। बहुत सारे लोग बीमार भी है, उससे भी हम बहुत चिंतित है। तो हम हम भी उस परेशानी की परिस्थिति से गुजर रहे हैं जैसे ये जो शिष्य गुजर रहे थे। तो हमें इसमें क्या कहना करना चाहिए? हम ये देखते हैं कि ये जो दो शिष्य जो है वो आपस में बातचीत कर रहे हैं, वो एक साथ मिलकर बातचीत कर रहे हैं और अपने अंदर में जो दुख है, समस्या जो है, अपनी मन की बात को वो प्रकट कर रहे हैं एक दूसरे के साथ, और उसमें उनको थोड़ा बहुत शांति और सामर्थ मिल रहा है। तो मैं ये कहूँगा हमारी इस कठिनाई की परिस्थिति में हमें भी अकेला नहीं रहना चाहिए, हमें भी अपना विश्वास छोड़ना नहीं चाहिए, हमें भी अपने आ, हमें भयभीत नहीं रहना चाहिए, डर में रहना नहीं चाहिए, हमें एक दूसरे के साथ बातचीत करना चाहिए, प्रार्थना करना चाहिए। मैं ये जानता हूँ कि आ, कि बहुत सारे लोग जो है फ़ोन कर रहे हैं, एक दूसरे के साथ आ, बातचीत कर रहे हैं, एक दूसरे के साथ प्रार्थना कर रहे हैं, एक दूसरे के साथ हमें वो जारी रखना चाहिए इस कठिन परिस्थिति में। आ, मेरा भी जो आ, दोस्त जो है, जो जिम का ट्रेनर जो है, अभी तो जिम चल नहीं रहा है, आ, पर मैंने भी उनको दो बार फ़ोन किया, ये जस्ट हालचाल पूछने के लिए कि आप कैसे हैं। तो उनको वो बहुत खुश हो गए कि, कि किसी ने उनको फ़ोन किया उनका हालचाल पूछने के लिए, और वो कह रहे थे कि मेरा जगह बहुत छोटा है, ज़्यादा सुविधा नहीं है, पर वो बहुत खुश हो गए। तो मैं उन्होंने मेरे बारे में भी पूछा कि मेरा परिवार कैसा है। तो हमें ये आपस में करना चाहिए, एक दूसरे के साथ बातचीत करना चाहिए और धीरज दिलाना चाहिए, एक दूसरे का विश्वास बढ़ाना चाहिए और हमें रुकना नहीं चाहिए। इस यात्रा में, इस कठिन परिस्थिति में हमें अपना विश्वास खोना नहीं चाहिए। तो वो था पहला चीज। दूसरा चीज ये है, मैं इंग्लिश में कहूंगा it's a journey of companionship, यानी कि एक भाईचारे की यात्रा है। क्यों भाईचारे की? क्योंकि जैसे ये दो शिष्य अपनी चिंता में, अपनी कठिनाई में, अपने परेशानी में, अपने उलझन में <coughs> जैसे वो चल रहे थे, उनके बीच में यीशु मसीह आ जाते हैं और यीशु मसीह उनके साथ चलते हैं। उन्हें समझ में नहीं आ रहा है कि ये व्यक्ति कौन है, उनकी आंखें तभी नहीं खुलती है ये जानने के लिए कि ये यीशु मसीह स्वयं है, पर यीशु मसीह जो है उनके बीच आता है और उनके बीच चलता है और उनके बीच चलकर बातचीत भी करता है। तो मैं ये कहना चाहूँगा आप लोग सबसे कि जब हम समस्या में हैं, जब हम कठिनाई में हैं, उलझन में हैं, यीशु मसीह जो है स्वयं हमारे साथ चलता है। वो हमसे दूर नहीं रहता है, हमारे बीच में रहता है। हमसे भी ज्यादा जो है चिंतित वो है हमारी परिस्थिति को देकर, वो हमारी परिस्थिति को हमसे भी ज्यादा समझता है और इसीलिए हमारे साथ चलता है और हमारे साथ बातचीत भी करता है, हमारी प्रार्थना को सुनता है और हमारे प्रार्थना का उत्तर भी देता है। मुझे ये पता है कि कुछ दस साल पहले आ, सुनीता की माँ जो है वो एक एक्सीडेंट उनका हो गया था। जैसे कि वो एक एक घर में जा गई थी और वो घर में वो सीढ़ियों से गिर जाती है और उनका पैर जो है टूट जाता है। उनका वो थोड़ा सीरियस कंडीशन में हो, हो जाती है और उनको जो है वाइजैक से, विशाखापट्टनम से उनको फ्लाइट से बैंगलोर लेकर आते हैं और अस्पताल में एडमिट करते हैं। मेरे ससुर जो है, यानी कि सुनीता के डैडी जो है वो स्वयं डॉक्टर है और सुनीता की बहन जो बैंगलोर में है वो डॉक्टर, उनके पति वो भी डॉक्टर है, तो उनके अस्पताल में वो एडमिट करते हैं। पर एडमिट करने के बाद भी उनका जो सेहत जो है दिन बर दिन खराब होते जा रहा था। सबसे अच्छे डॉक्टर थे वहां पर, सबसे अच्छे मेडिकल जो है साधन थे वहां पर, पर फिर भी उनका जो सेहत सुधर नहीं रहा था बल्कि बिगड़ रहा था और उन्हें समझ में नहीं आ रहा था। परिस्थिति बहुत गंभीर हो गई थी। सुनीता के भाई को भी बुलाया गया था अमेरिका से। सुनीता भी यहाँ से बम्बई से बैंगलोर चली गई क्योंकि उनको ऐसा लग रहा था कि उनको पता नहीं था कि वो उनकी माँ जो है जी पाएंगी या नहीं, क्योंकि उनका शरीर में जो था ऑक्सीजन लेवल जो था वो कम होते जा रहा था।
और एक दिन जो है, सुनीता बाद में मुझे, मुझसे कह रही थी कि एक दिन जैसे शाम को वो अपने अस्पताल के उस कमरे में जहाँ पर उनकी माँ थी, जब वो प्रार्थना कर रहे थे, आराधना कर रहे थे, उनको एक एक अचानक सा एक गर्मी जैसा महसूस हुआ। वो पूरे कमरे में गर्मी जैसा महसूस हुआ, जैसे कि कोई कोई उनके बीच में आया हो। और उनको ये समझ में आया उस समय कि ये यीशु मसीह का उपस्थिति है। यीशु मसीह उनके साथ है, उनके बीच है। और उस समय के बाद उनके दिल में शांति आ गई, आनंद आ गई। और अगला दिन जो है उन्होंने देखा उनका सेहत जो है और बिगड़ नहीं बिगड़ नहीं रहा था, बल्कि वो सुधरने लगे। उनका जो ऑक्सीजन लेवल जो था वो बढ़ने लगा और तीन दिन में वो आईसीयू से बाहर हो गए और सात दिन में, एक हफ्ते में वो अस्पताल से बाहर हो गए। मैं ये कहना चाहूंगा कि वो सिर्फ यीशु मसीह की उपस्थिति से ही हुआ, डॉक्टरों के ज्ञान से नहीं हुआ और दवाइयों से नहीं हुआ, बल्कि यीशु मसीह की उपस्थिति से उनका जीवन को आशीष मिला और उनको चंगाई मिले। तो मैं ये कहना चाहूंगा कि हमारी इस कठिन परिस्थिति में यीशु मसीह हमारे साथ चलेगा, हमारे साथ बातचीत करेगा, हमारे हर एक दुख दर्द को वो समझेगा, हमारे प्रार्थना को सुनेगा और हमको वो आशीषित करेगा इस परिस्थिति में। तो आइए हम अपना हृदय खोलकर यीशु मसीह से प्रार्थना करें, वो हमारी प्रार्थना को सुनेगा। तो ये जो यात्रा जो है भाईचारे की यात्रा है, बातचीत की या, या, यात्रा है। और तीसरा चीज ये है, मैं कहूंगा इंग्लिश में वो एक जर्नी ऑफ कन्फ्रंटेशन। दूसरा था जर्नी ऑफ कंपेनियनशिप, यानी कि भाईचारे की यात्रा। तीसरा है जर्नी ऑफ कन्फ्रंटेशन, यानी कि ये आमना सामने की एक यात्रा है या प्रश्न जवाब की एक यात्रा है। तो यीशु मसीह जो है उनके बीच में आता है, उनसे बातचीत करता है, पर वो जो है उनको प्रश्न भी पूछता है, कठिन प्रश्न पूछता है। और, और वो वो उनसे ये भी पूछता है, अरे मूर्ख लोगों, क्यों तुम्हारा हृदय इतना कमजोर है कि तुम अपने वो नबियों के ऊपर विश्वास नहीं कर पाए, जो जिन्होंने शास्त्र में लिखा गया है कि मसीह तुम्हारे बीच आएगा और मसीह जो है सब प्रकार की पीड़ा को सहेगा और वो मारा जाएगा, क्यों आप उसको विश्वास नहीं कर पा रहे हैं? और उन्होंने उसके बाद जो है मूसा से लेकर पूरे नबियों के बारे में उन्होंने बातचीत किया, समझाया, जो भी कुछ शास्त्र में लिखा गया था उन सब चीजों के बारे में उन्होंने समझाया। तो मैं ये कहूंगा भाई और बहनों कि आज भी यीशु मसीह हमारे बीच में आएगा और हमको प्रश्न पूछेगा कि क्यों हम इस पीड़ा को नहीं सह पा रहे हैं।
क्यों हम इस पीड़ा को नहीं समझ पा रहे हैं? क्योंकि वो हमसे ये भी पूछा, क्यों तुम शास्त्र में जो कहा गया है उसके ऊपर क्यों तुम विश्वास नहीं कर रहे हैं? क्योंकि मैंने शास्त्र में कहा गया है कि इस जग में जो है तुम्हें पीड़ा, दुख, दर्द को सहना पड़ेगा, पर तुम खुश रहो क्योंकि मैंने इस जग को जीता है। यही कहा है शास्त्र में हमें, और हमें इसके ऊपर विश्वास रखना है। यीशु मसीह जो है स्वयं उन्होंने पीड़ा का सामना किया, मृत्यु का सामना किया, ताकि वो हमारे जीवन को आशीषित कर पाए। और हमें भी वैसे जीना चाहिए, हमें भी पीड़ा को स्वीकार करना चाहिए, कठिनाई को स्वीकार करना चाहिए, ताकि हम आशीष बनकर दूसरे लोगों के लिए जी सके। मुझे, मैं जानता हूं कि बहुत सारे लोग प्रार्थना कर रहे हैं दूसरों के लिए और काउंसलिंग कर रहे हैं दूसरों के लिए, राशन दे रहे हैं दूसरों के लिए, बहुत सारे अच्छे काम हम कर रहे हैं इस पीड़ा की परिस्थिति में, इस कठिनाई की परिस्थिति में। तो ये है, ये, ये, यही है पर, परमेश्वर यीशु मसीह का उपस्थिति और उसका पवित्र आत्मा जो हमारे बीच में काम कर रहा है। तो हमें ये जानना चाहिए कि ये पीड़ा का समय जो है उसके द्वारा जो है हम सोने जैसे हो रहे हैं, हमको जो है रिफाइन किया जा रहा है, सोने जैसे बनाया जा रहा है, और हमें, हम एक अच्छे शिष्य जैसे सयाने हो रहे हैं इस पीड़ा के समय में। तो हमें इस पीड़ा से दूर नहीं भागना चाहिए, बल्कि उसका सामना करना चाहिए, क्योंकि प्रभु यीशु मसीह हमारे साथ है। और लास्ट में, लास्ट पॉइंट मैं कहूंगा इंग्लिश में, जर्नी ऑफ कमिटमेंट। ये जर्नी, ये जो यात्रा जो है खत्म होती है, ये दो, दो शिष्य जो है वो अपने जीवन को का समर्पण करता है, एक प्रतिबाधा का यात्रा होते है जहां पर वो अपने ज, अपने जीवन को, हाँ, जीवन का आत्मसमर्पण कर पाते हैं। क्योंकि वो जब रोटी तोड़ता है, यीशु मसीह जब रोटी तोड़ते हैं, उनकी आंखें जो है खुल जाती है और वो ये जान पाते हैं कि यीशु मसीह जीवित है, यीशु मसीह जी उठा है, और वो जाकर यीशु मसीह के लिए जीते हैं। और हम जानते हैं कि हर एक शिष्य जो है अपना, उन्होंने अपना जान गवा दिया यीशु मसीह की सेवा में। तो आइए मैं ये कहूँगा कि ये समय से जब हम गुजर रहे हैं, इस समय में हमें, हमें यीशु मसीह के साथ एक समर्पण करना चाहिए, एक प्रतिबाधा करना चाहिए कि यीशु मसीह, क्योंकि यीशु मसीह हमारे साथ है। ये एक भाईचारे की यात्रा है, एक बातचीत की यात्रा है।
एक आमने सामने की या प्रश्न उत्तर का यात्रा है। पर ये जो यात्रा जो है उसमें जो है प्रभु यीशु मसीह हमको एक समर्पित शिष्य बनाता है ताकि हम अपने जान से यीशु मसीह की सेवा कर पाए। तो यही मैं कहना चाहिए चाहूँगा भाइयों और बहनों, इस कठिनाई के परिस्थिति में आइए हम एक समर्पित जीवन यीशु मसीह के लिए जिए। Hallelujah. God bless you. Amen.